नमस्कार, आप देख रहे हैं news47 मेरे यानी Janvi के साथ। जैसे कि आपने पहली वीडियो में जाना कि काका का बॉलीवुड का सफ़र कैसा रहा, अब हम बात करेंगे काका के राजनीतिक करियर के बारे में। उन्नीस सौ चौरासी के बाद राजीव गांधी के कहने पर काका ने कांग्रेस के लिए कैंपेनिंग करना शुरू कर दिया। फिर उन्नीस सौ इक्यानवे के लोकसभा इलेक्शन में न्यू दिल्ली की सीट के लिए दावेदार बने, लेकिन एल के आडवाणी से सिर्फ एक हज़ार पाँच सौ नवासी सीट से हार गए, जिसके बाद काका ने प्रोटेस्ट किया कि काउंटिंग में चीटिंग हुई है। फिर काका ने फिर से इलेक्शन लड़ा और पच्चीस हज़ार वोट से शत्रुघ्न सिन्हा को हरा दिया। काका इंडियन नेशनल कांग्रेस की तरफ से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे। न्यू दिल्ली की कॉन्स्टिट्यूएंसी छोड़ने के बाद बाद में दो हज़ार बारह तक पंजाब इलेक्शन में इंडियन नेशनल कांग्रेस के लिए एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट के तौर पर काम करते रहे और कैंपेनिंग करते रहे। अब बात करते हैं उनकी पर्सनल लाइफ की। तो कहा जाता है कि फैशन डिज़ाइनर और एक्टर अंजू महेंद्रू से उनकी काफ़ी अच्छे ताल्लुकात थे। काका उनसे बहुत प्यार करते थे। वे दोनों सात साल तक रिलेशनशिप में भी रहे थे। अंजू जी का कहना था कि काका का कहना था कि वे एक्टिंग छोड़ दें और अंजू को ये बात मंजूर नहीं थी, इसलिए वे दोनों अलग हो गए। बाद में काका ने डिम्पल कपाड़िया से शादी कर ली। यहाँ तक कि जब तक डिम्पल की डेब्यू फिल्म बॉबी भी रिलीज़ नहीं हुई थी। फिर उन्नीस सौ बयासी में वे दोनों अलग हो गए। उन दोनों के अलग होने का कारण यह बताया जाता है कि खन्ना साहब नहीं चाहते थे कि डिम्पल एक्टिंग करे और डिम्पल को यह बात पसंद नहीं थी। राजेश खन्ना और DimpleKapadia की दो बेटी भी हैं, TwinkleKhanna और रिंकल खन्ना। TwinkleKhanna ने एक्टर अक्षय कुमार से शादी की है। दो हज़ार ग्यारह में पता चला कि काका को कैंसर है। चौदह जुलाई दो हज़ार बारह को तबीयत ख़राब होने की वजह से उन्हें मुंबई के लीलावती हॉस्पिटल में एडमिट किया गया था और सोलह जुलाई को डिस्चार्ज कर दिया गया था। अट्ठारह जुलाई दो हज़ार बारह को काका ने अपने मुंबई के बंगलो आशीर्वाद में अपनी आखिरी साँसें ली और बॉलीवुड का सबसे बड़ा सुपरस्टार हमें छोड़कर चला गया। उनकी एक्टिंग आज भी याद की जाती है और आगे भी हम उन्हें ऐसे ही याद करते रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही। आगे भी ऐसी खबरों के लिए देखते रहें news47। धन्यवाद।